नमस्कार दोस्तों, welcome to one exam class. देखिए आपके railway NTPC group D exam को देखते हुए हमने आपके लिए 2020 के पेपर में जिस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसकी एक सीरीज को चला रखा है। इसके पहले हमने आपको मैथ का पेपर कराया था, आज आपको SSC CHSL tier one का जो भी आपका अक्टूबर 2020 में पेपर संपन्न हुआ था उसके 25 महत्वपूर्ण REASONING क्वेश्चन कराने वाले हैं। ये हमारा दूसरा वीडियो REASONING का। इसके पहले हमने आपको एक REASONING का वीडियो कराया हुआ है जिसे आप प्ले स्टोर जाकर के वहाँ पर से देख सकते हैं। इसके पहले हमने आपको 2020 के पेपर की मैथ भी कराई है, उसे भी आप लोग प्ले स्टोर जाकर के देख लीजिएगा। अगर आप लोग मन से रेलवे NTPC और group D की तैयारी कर रहे हैं तो इन 25 क्वेश्चन में कम से कम आप लोग 21 से 22 क्वेश्चन सही करने का प्रयास कीजिएगा। आज का पहला क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसमें संख्याओं के बीच में वही संबंध है जो दिए गए संख्या युग्म की संख्याओं के बीच में। देखिए संख्या आपको क्या दी गई है, बयालीस और अठारह, तो बयालीस का अठारह के साथ जैसे संबंध है वैसे आपको इन चार ऑप्शन में ढूंढना है। आप लोग प्रयास करेंगे तो ये सवाल केवल एक ही तरह से लगेगा। बयालीस और अठारह जो है किसी न किसी संख्याओं से कटते हैं, डिविजुअल संख्याएं हैं, और आप इन चार ऑप्शन में देखेंगे इकतीस और उनतीस नहीं कटते किसी संख्या से, उन्नीस और पाँच भी आपकी प्राइम नंबर है, इकहत्तर और पैंतालीस जो है पैंतालीस कटता है लेकिन इकहत्तर नहीं कटता है, तो ये तीनों ऑप्शन ऊपर गलत हो गए। दस और नौ को देखिए, यहाँ पर दस भी कटता है और नौ भी डिविजुअल है, इसलिए लास्ट वाला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा। अगर आप किसी और दूसरे मेथड्स लगाने का प्रयास कर रहे हो और उससे दस और नौ का अनुपात आ रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेथड को लिख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों को तार्किक और अर्थपूर्ण क्रम में आपको व्यवस्थित करना। सप्तभुज, अष्टभुज, नवभुज और आपको षटभुज दिया गया, तो इसको आपको तार्किक और अर्थपूर्ण क्रम में लगाना है। तो सबसे पहले आप लगाएंगे षटभुज को। षटभुज मतलब होता है छह भुजाओं वाली आकृति, तो पहले छह भुजा वाली आकृति आएगी, इसके बाद सात भुजा वाली, फिर आठ भुजा वाली, फिर नौ भुजा वाली। तो स्टार्टिंग करेंगे आप फोर से, इसके बाद एक आएगा तो आप दो ही से स्पष्ट हो जाएगा कि कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। तो इसका पहला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो नीचे आपको लाल रंग की सब्सक्राइब बटन दिखेगी, उसे दबाकर लाल से काले कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो जो है आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से संख्याओं का कौन सा क्रम नीचे दिए गए समीकरण को संतुलित करेगा। यहाँ पर देखिए समीकरण दिया गया है, अठहत्तर आना चाहिए। तो ऐसे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चार ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन आप सिलेक्ट करिए और जिसमें से अठहत्तर उत्तर आ जाए उसको ही आपको टिक करना है। देखिए यहाँ पर आप लोग प्रयास करिए, आपको इसमें चेक करना होगा, चाहे आप ऊपर से स्टार्टिंग कर लीजिए चेक करने के लिए, चाहे आप लास्ट वाले ऑप्शन से स्टार्ट करिए, जैसे आपकी इच्छा हो वैसे आप लोग इसे चेक करिए और अठहत्तर उत्तर को प्राप्त करिए। तो अगर आप चेक कर रहे होंगे तो पहला ही ऑप्शन इसका सही ऑप्शन है। यहाँ पर देखिए अठारह पंचे नब्बे होगा तो नब्बे को अलग लिख लीजिए, सबसे पहले आपको भाग को हल करना होता है, लेकिन आपको यहाँ पर देखिए हमने मल्टीपल को हल कर लिया, बीच में चिन्ह है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर से आप 18 कर सकते हैं प्लस छः, तो 18 में से 6 जाएंगे तो 12 होगा और 90 में से 12 जाएंगे तो उत्तर आ जाएगा 78। इसलिए 78 वाला जो आंसर है वो सही उत्तर होगा। चौथा क्वेश्चन है, नीचे आपको देखिए आकृति दिख रही है, ये पेपर कटिंग की आकृति है। पहले पेपर को इस प्रकार से फोल्ड किया गया है, लास्ट में ऐसा करके काट करके छोड़ दिया गया। तो जैसा फोल्ड किया गया था, काटने के बाद आपको वैसा ही इसको खोल करके बड़ा करना है। तो कटिंग कैसे की गई है, देखिए लास्ट में ऐसा काटा गया है, फिर इसको ऐसे खोलना है, जैसे इसको मोड़ा गया था उसके विपरीत डायरेक्शन में खोलना है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इसमें से आप चूज कर सकते हैं। देखिए दो दो करके आपको ऑप्शन दिखा रहे हैं हम, पूरे ऑप्शन आपको नहीं दिखा पाएंगे। तो यहाँ पर से आप लोग देखने का प्रयास करिए, ऊपर के दोनों ही ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन सही है तो इसको हम ऑप्शन आपको दिखाते हैं। इसका जो है वो दूसरा वाला ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन है। अब कैसे ऑप्शन सही है, यहाँ पर देखिए आपको बीच वाले काली वाली आकृति को देखिए, अगर आप इसे खोलेंगे तो यहाँ पर एक आकृति बनेगी गोल गोल और यहाँ पर बनेगी, बीच में क्या बनेगा आपको ऐसी एक आकृति बनेगी और दो ऊपर बनेंगे दो नीचे बनेंगे। तो ए संरचना जो है वो सिर्फ आपको दो ऑप्शन ही मिल रही है, तो दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। पांचवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आने वाली संख्या आपको बतानी है। आप लोग ध्यान से इसको देखिएगा, इसमें दो सीरीजें बन रही हैं। पहली सीरीज जो है एक नौ पच्चीस और यहाँ पर जो पूछा है उसके साथ सीरीज चलेगी। तो एक जो होता है एक का स्क्वायर होता है, नौ तीन का स्क्वायर होता है और पाँच जो है पच्चीस जो है पाँच का स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर देखिए स्क्वायर वाली सीरीज चल रही है, एक तीन पाँच सात, मतलब कि विषम संख्याओं का स्क्वायर करना है आपको। तो यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर सात का स्क्वायर आएगा, तो उनचास इसका सही उत्तर होना चाहिए। लेकिन एक सीरीज और चल रही उसको भी आप लोग देख लीजिए। यहाँ पर देखिए आठ चौंसठ दो सौ सोलह, आठ जो है वो दो का क्यूब है, चौंसठ जो है चार का क्यूब है और दो सौ सोलह छः का क्यूब है। तो एक सम संख्याओं का क्यूब चल रहा है और विषम संख्याओं का स्क्वायर की सीरीज है ये। तो नेक्स्ट वाली संख्या की उनचास के बाद वाली संख्या वो आठ का क्यूब होगी, लेकिन हमको उनचास चाहिए तो उनचास का सही उत्तर होगा। देखिए छठवां क्वेश्चन है, किसी निश्चित कूट भाषा में ट्रेन को इस प्रकार से लिखा जाता है, तो आप चेक को कैसे लिखेंगे? आपके पास समय है चार से पाँच सेकंड का, जैसा आप समय को बढ़ाना चाहते हैं तो वीडियो को रोक करके आप समय को ले सकते हैं। थोड़ा समय ले लीजिएगा एग्जाम के पहले, लेकिन एग्जाम में आपको तेज करना होता है। ट्रेन में अगर आप टी को देखेंगे तो टी का नंबर कितना होता है, टी का नंबर होता है बीस, ठीक है। टी से एफ हो रहा है, टी से एफ हुआ ना तो एफ का नंबर कितना होता है, छः होता है। तो अगर आप इन दोनों को जोड़ेंगे तो इन दोनों का योग आएगा छब्बीस, ठीक है। नेक्स्ट वाली संख्या को लेते हैं आर। देखिए आर का, आर किस संख्या किस क्रम में आता है, अठारह नंबर पे आता है।
और आर किसमें बदल रहा है? एच में बदल रहा है। एच किस नंबर पे आता है? आठ नंबर पे आता है। तो अठारह, आठ, छब्बीस, इन दोनों को जोड़ेंगे तो दोनों का योग जो है वो छब्बीस आना चाहिए, जैसा बदल रहा है। तो उसी प्रकार से सी देखिए, सी किस नंबर पे आता है? तीसरे स्थान पर आता है। ए बी सी तीसरे स्थान पर आए ना। अगर आपको इसका योग 26 बनाना है तो आपको 23 नंबर लेना होगा। 23 नंबर के क्रम में जो अल्फ़ाबेट आता है तो क्या आता है 23 नंबर पे? डब्लू आता है 23 नंबर पे। तो डब्लू को आपको रखना पड़ेगा सी के अपोजिट में। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा? लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। तो इस प्रकार से आप डब्लू को अगर चेक कर लेते हैं तो इसका उत्तर आपको तुरंत मिल जाएगा। सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित आकृति में कितने वर्ग हैं? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। इन्हीं में से कोई एक ऑप्शन सही ऑप्शन है। देखिए आपको वर्ग गिनने हैं, जिनकी चारों भुजाएँ बराबर हों उसे वर्ग करते हैं। जब आमने सामने एक भुजा बराबर होती है उसे आयत कहते हैं। तो आपको वर्ग गिनना है जिसकी चारों भुजाएँ बराबर हो। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, छोटे वाले वर्गों को गिनने का प्रयास करते हैं। एक, दो, तीन, चार, ठीक है, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। टोटल हमको दस छोटे वाले मिले। अब हम लोग बड़े वाले गिनने का प्रयास करते हैं। एक, दो, तीन, चार और एक बीच में बन रहा है पाँच और एक सबसे बड़ा वाला छः। तो हमको सोलह मिल गए। और सोलह से ज़्यादा ढूँढने का प्रयास करिए। सोलह तो देखिए हर किसी को सोलह मिल जाएँगे, लेकिन उससे ज़्यादा अगर आप ढूँढने का प्रयास करें, देखिए सोलह के बाद एक ये देखिए बड़ा वाला, इसकी चारों भुजाएँ बराबर हैं और एक ये सोलह और दो अठारह। कुछ लोग सही उत्तर सोलह कराएँगे, कुछ लोग थोड़ा से और ढूँढने का प्रयास करेंगे, दो और मिल जाएँगे। तो अठारह उत्तर जो है इसका सही उत्तर होगा। आठवां क्वेश्चन है, Pythagoras is related to geometry in the same way Kepler is related to. ये चार ऑप्शन आपको दिए गए। देखिए आपके जो पेपर बन रहे हैं, नए ट्रेंड वाले पेपर जो हैं, इसमें आपसे REASONING क्वेश्चन ही नहीं पूछता, इसमें आपसे इंग्लिश क्वेश्चन ही पूछ सकता है, इसमें आपसे साइंस के क्वेश्चन ही पूछ सकता है और इसमें आपसे G.K क्वेश्चन ही पूछ सकता है। तो REASONING में आपसे सारे टॉपिक को कवर करके ये 25 क्वेश्चन को बनाता है। तो ये नया ट्रेंड है, इस ट्रेंड को समझिए आप लोग। तो सिर्फ REASONING पढ़ने से फ़ायदा नहीं होगा, आपको सारे सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ना होगा। देखिए पाइथागोरस जो है वो ज्योमेट्री संबंध रखते हैं, तो आपको केपलर का संबंध बताना है। आपने केपलर के तीन नियम पढ़े होंगे, अगर आपने साइंस पढ़ी है तो वहाँ पर आपको केपलर के तीन नियम बताए जाते हैं। तो केपलर जो आते हैं वो एस्ट्रोनॉमी में आते हैं। तो पहला वाला ऑप्शन जो है खगोल में आप जाकर के पढ़ेंगे पृथ्वी और उनके ग्रह में, तो आपको केपलर नजर आएंगे। तो वहाँ पर इसका पहला ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन होगा। नौवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित श्रेणी में आपको प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आने वाली संख्या का चयन करना है। ठीक है, थोड़ा सबसे पहले आप लोग प्रयास किया करिए। आप लोग प्रयास करेंगे तो जिस मेथड से हम आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं, क्या पता कोई दूसरा मेथड आप लगाएं और उससे भी आपको उत्तर मालूम चल जाए। तो REASONING में आपको ऐसे ढेर सारे क्वेश्चन मिलेंगे जो दो दो तीन तीन मेथड से हल होते हैं और उनके उत्तर भी वैसे सेम निकल कर चले आते हैं। जैसे यहाँ पर देखने का प्रयास करिए, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको बड़ी संख्या से छोटी संख्या को घटाना है।
दो और सात में देखिए, अगर आप सात से दो को घटाएँगे तो आपको नेक्स्ट वाली संख्या मिल जाएगी पाँच, ठीक है। अब क्या करिए, सात में से पाँच को घटाएँगे तो नेक्स्ट वाली संख्या आपको दो मिल जाएगी, ठीक है। तो बड़ी संख्या के अगले में पाँच से दो घटाएँगे तो तीन आपको मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वाले में तीन से आप दो घटाएँगे तो एक मिल जाएगा और तीन से फिर एक को घटाएँगे तो आपको दो मिल जाएगा। तो यहाँ पर दो जो है इसका सही उत्तर होगा। अगर आपको दूसरा मेरा समझ में आ रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। दसवां क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, जो तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और एक जो है वो असंगत है। तो असंगत की आपको पहचान करनी है। चलिए सोचना स्टार्ट करिए। सबसे पहले पहले ऑप्शन को देखिए, यहाँ पर आप देख रहे होंगे आठ दूनी सोलह होता है और आठ पाँच चालीस होता है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। लास्ट वाले ऑप्शन को देखिए, लास्ट वाले ऑप्शन में आपको मिलेगा चौदह दूना अट्ठाईस होता है और चौदह पाँच सत्तर होता है। मतलब जिससे आपने मल्टीप्लाई किया दो से, तो उसी से आपको नेक्स्ट वाले को भी मल्टीप्लाई करना है। आठ दूनी सोलह, आठ पाँच चालीस, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह पाँच सत्तर। तो नेक्स्ट वाले में देखिए यहाँ पर एक सौ बीस को करेंगे आकर आप तो साठ दूना एक सौ बीस और साठ पंचे तीन सौ बन रहा है, बिल्कुल सही है। दूसरा वाला ऑप्शन यहाँ पर गलत ऑप्शन है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो 160 दूना 320 होता है, ठीक है। लेकिन अगर आप 160 गुना पाँच करेंगे तो 16 पंचे 80 होता है, 800 बनना चाहिए, लेकिन इससे बनाया है 480, तो यही जो है वो असंगत है। तो ये दूसरा वाला ऑप्शन जो है वो गलत ऑप्शन होगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, बी ए का इकलौता पुत्र है, सी डी की माँ है, ए सी की माँ है, तो बताइए बी का डी से संबंध आपको बताना है। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। यहाँ पर आपसे कह रहा है बी जो है वो ए का इकलौता पुत्र है, ठीक है, इकलौता पुत्र है तो पुत्र को हम लोग प्लस से कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद देखते हैं क्या कह रहा है, सी जो है वो डी की माँ है, तो यहाँ पर से अभी तो आएगा नहीं, नेक्स्ट वाला पढ़ते हैं। ए जो है वो सी की माँ है, तो सी की माँ है और कह रहा है इकलौता पुत्र है, तो अगली जो होगी ए की संतान वो पुत्री होनी चाहिए, क्योंकि पुत्र तो एक ही है, तो ये पुत्री होंगी। और सी और बी जो है आपस में भाई बहन होंगे। तो और यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है, सी जो है वो डी की माँ है, तो इसका पुत्र जो होगा वो डी होगा, पुत्र हो सकता है पुत्री हो सकती है, इसमें रिलेशन आपसे नहीं बताया है। तो बताइए बी का डी से संबंध बताना है। आपकी बहन का लड़का क्या लगेगा आपका, भांजा लगेगा, और आप उसे क्या लगेंगे, मामा लगेंगे। तो बी क्या लगेगा, मामा लगेगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। बारह नंबर क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर आपको तीन कथन दिए गए हैं, इसके बाद आपको तीन निष्कर्ष दिए गए हैं। इनको ध्यान से अगर आपने पढ़ लिया तो आपको बताना है कितने निष्कर्ष आपको सही नजर आ रहे हैं। कथन में आपसे कहा गया है कुछ लड़के हॉकी खेलते हैं, कुछ लड़कियाँ बैडमिंटन नहीं खेलती हैं, प्रत्येक व्यक्ति या तो हॉकी खेलता है या तो बैडमिंटन खेलता है, ठीक है। अब निष्कर्ष को आप लोग पढ़िए और थोड़ा सा कथन में ध्यान दीजिए। कथन में कह रहा है कुछ लड़के हॉकी खेलते हैं, जो बच्चे लड़के हैं वो क्या खेलेंगे? प्रत्येक व्यक्ति या तो हॉकी खेलता है या तो बैडमिंटन खेलता है। मतलब जो बैडमिंटन नहीं खेल रहे हैं वो हॉकी खेल रहे होंगे, और जो हॉकी खेलते हैं उनके अलावा जो बच्चे हैं वो बैडमिंटन खेलेंगे। ये आपको समझना हो, कुछ ना कुछ खेलना है। प्रत्येक व्यक्ति या तो हॉकी खेलता है या तो बैडमिंटन खेलता है। निष्कर्ष को देखते हैं, लड़के बैडमिंटन नहीं खेलते हैं, बिल्कुल गलत है। यहाँ पर कह रहा है कुछ लड़के हॉकी खेलते हैं, तो कुछ खेल रहे हैं हॉकी, जो बचे हैं वो बैडमिंटन खेलेंगे, और ये कह रहा है नहीं खेलते हैं तो गलत हो गया। दूसरे को देखते हैं, कुछ लड़कियाँ हॉकी खेलती हैं, कुछ बैडमिंटन नहीं खेलती हैं, जो बैडमिंटन नहीं खेलती होंगी वो हॉकी खेलती होंगी, इसलिए दूसरा सही हो गया, ठीक है। तीसरे को देखते हैं, कोई भी ऐसा नहीं है जो हॉकी और बैडमिंटन दोनों खेलता है। प्रश्न को ध्यान से पढ़िए, कथन का तीसरा नंबर, प्रत्येक व्यक्ति या तो हॉकी खेलता है या तो बैडमिंटन खेलता है, ऐसा कोई व्यक्ति भी नहीं है जो दोनों खेले, ठीक है। तो ये लास्ट वाला ऑप्शन भी सही ऑप्शन हो गया, बिल्कुल सही कर रहा है। तो ये पहला गलत है, बाकी दूसरा और तीसरा ये दोनों सही है। कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? दूसरा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, चार आपको अक्षर समूह दिए गए हैं, इन अक्षर समूहों में तीन किसी न किसी प्रकार से संगत है, एक असंगत है, तो असंगत की आपको पहचान करनी है। स्टार्ट करिए, देखिए डी जो होता है वो चौथे नंबर पर होता है, एल बारह नंबर पे होता है और पी हमारा सोलह नंबर पे होता है। अगर हम चार और बारह को जोड़ दें, मतलब शुरुआत के दोनों लेटर्स को जोड़ दें उसके अंकों को, तो लास्ट वाला आपको सोलह मिल जाना चाहिए। ऐसा आपको चेक करना है। अगर आप चेक करेंगे तो एफ जो होता है वो सिक्स नंबर पे होता है, एच आठ पर होता है, तो आठ छः चौदह और एन बी चौदह नंबर पर होता है, ये सही हो गया। तीसरा ऑप्शन गलत ऑप्शन है, असंगत है। कैसे असंगत है? एम जो होता है वो तेरहवें स्थान पर होता है और क्यू जो होता है सत्रहवें स्थान पर होता है। अगर आप इनको जोड़ेंगे तो ये आएगा तीस, और तीस नंबर पे आप देखेंगे तीस नंबर का छब्बीस तक तो लेटर ही होते हैं, तो यहाँ पर तीस नंबर पे कोई ऐसा लेटर नहीं मिलेगा। इसने एस लिख दिया है, एस तो आता है हमारा किस नंबर पे, उन्नीस नंबर पे आता तो कैसे हो जाएगा, इसलिए तीसरा जो है असंगत हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है, निश्चित कोड भाषा में बिलिंग को ऐसे लिखा जाता है। किसी निश्चित कोड भाषा में बिलिंग को ऐसे लिखा जाता है, आल को ऐसे लिखा जाता है, तो उसी भाषा में आपको आइज का कोड बताना है कितना कैसे लिखा जाएगा, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, सबसे बेहतरीन क्वेश्चन होगा इस सीरीज का। थोड़ा ज़्यादा समय लीजिए, पाँच से छः सेकंड लीजिए, लेकिन आपको लगाना है, ये बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर बिलिंग को अगर आप देखेंगे तो बी किस स्थान पर होता है, दूसरे स्थान पर, एल होता है बारहवें स्थान पर, आई होता है नौवें स्थान पर, एन होता है चौदहवें स्थान पर और के होता है ग्यारहवें स्थान पर। इन सबको जोड़ लीजिए, जोड़ेंगे तो बनेगा अड़तालीस, ठीक है। कुछ समझ में आया अभी तक आपको? बाईस और छब्बीस, अगर आप बाईस और छब्बीस को जोड़ेंगे, बाईस और छब्बीस को जोड़ेंगे तो बनेगा अड़तालीस। मतलब कि सबको जोड़िए और इन बाईस छब्बीस को भी जोड़िए, ये भी अड़तालीस आना चाहिए और इसका योग भी अड़तालीस आ रहा है। नेक्स्ट वाले को समझते हैं। ए किस स्थान पर होता है? पहले एल का स्थान बारह है, एल का स्थान बारह, दो एल है, इन सब का योग करेंगे तो बनेगा पच्चीस और तेरह और बारह का योग करेंगे तो बनेगा पच्चीस। देख सकते हैं, बढ़िया क्वेश्चन है। आइस को जोड़िए, आइस पर अगर आप देखेंगे तो पाँच, पच्चीस, पाँच और उन्नीस इनके स्थान हो गए, इनको जोड़ेंगे तो बनेगा चौवन। तो चौवन इनमें से किसका योग बन रहा है? दस और चवालीस को अगर आप जोड़ेंगे तो चौवन बनेगा। इसलिए पहला वाला ऑप्शन जो होगा सही ऑप्शन होगा। कुछ लोग का दिमाग यहाँ तक पहुँच पाया होगा, लेकिन जिस पर पहुँचा है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था ये। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, उस आकृति का आपको चयन करना है जो निम्नलिखित आकृति श्रेणी के अगले स्थान पर आएगी। एक, दो, तीन, चार आपको आकृति दी गई है। नेक्स्ट वाली आकृति आपको बतानी है कैसे सीरीज बन रही है, इसको देखने के लिए आपको ध्यान देना होता है आकृति कैसे आगे बढ़ रही है। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर डार्क वाले आप ट्रायंगल को देखिए, डार्क वाले ट्रायंगल को देखेंगे आप, उसने कितना स्थान अपना चेंज किया। तो पहले तो इसने एक स्थान यहाँ पर आगे बढ़ा, उसके बाद एक स्थान यहाँ पर आगे बढ़ा, तो ये आ गया अपने स्थान को छोड़ करके आगे दो स्थान बढ़ा है, ठीक है, ध्यान दिया आपने। नेक्स्ट वाली आकृति को देखिए, यहाँ पर जो ट्रायंगल है जिसमें ये डॉट डॉट लाइनें लगी हैं, इसके स्थान को देखिए, एक, दो और तीसरे स्थान पर आ गई है। यहाँ पर देखिए थी, इसके बाद इसकी कब बढ़ी, एक स्थान, दो स्थान, तीसरे स्थान पर। तो ये ट्रायंगल जो है वो दो स्थान आगे बढ़ा है और ये जो डैश वाला ट्रायंगल है ये तीन स्थान आगे की ओर बढ़ा। और नेक्स्ट वाला जो ट्रायंगल है, ये वाला ट्रायंगल को देखिए, ये भी तीन स्थान आगे की ओर बढ़ा है। पहले ये यहाँ पर था, अब ये यहाँ पर है, तो ए एक दो तीसरे स्थान, तो दो दो तीन तीन करके ये आकृति बढ़ रही है। नेक्स्ट वाले को आप देखेंगे, यहाँ पर आकर के देखिए, इस ट्रायंगल को आपको दो स्थान आगे बढ़ाना है तो ट्रायंगल यहाँ पर बनेगा, ये यहाँ पर ट्रायंगल होना चाहिए था। डार्क वाले ट्रायंगल को आपको ध्यान देना है, डार्क वाला ट्रायंगल जो है वो कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। चलिए ऑप्शन में आप लोग देखिएगा, हमको ऑप्शन दिखाई देते हैं और फिर थोड़ा समझ लीजिए पहले, ये जो डॉट डॉट वाला ट्रायंगल है ये तीन स्थान आगे और बढ़ेगा, तो एक दो तीन ये यहाँ पर आ जाएगा, डॉट वाला यहाँ पर आ जाएगा, और ये वाला जो ट्रायंगल है ये दूसरा डॉट वाला ये तीन स्थान बढ़ेगा, एक दो तीन, तो यहाँ पर ये आएगा, डॉट डॉट आ जाएगा। तो ऐसी संरचना आपको ढूंढनी है, ऐसी संरचना आपको कहाँ पर मिलेगी, ये तीसरे ऑप्शन में देखिए, यहाँ पर आप देखेंगे ये दोनों एक साथ आ जाएंगे, यहाँ पर आ जाएगा, तो दो तीन तीन के स्थान से आगे बढ़ रहे हैं। ये स्थान आपको ध्यान देने होते हैं, यही आपको NTPC और group D में ध्यान देना, कैसे आपको समझना है क्वेश्चन को कि इस प्रकार क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, देखिए एक ही पासे की दो आपको आकृतियां दिखाई जा रही हैं। संख्या तीन के विपरीत वाले फलक में विषम संख्या, ध्यान दीजिएगा, तो उस संख्या का आप लोग चयन करिए जो दो वाले फलक के विपरीत में है। चलिए अच्छा क्वेश्चन है, समझिएगा आप लोग थोड़ा से। तीन के विपरीत जो संख्या है वो विषम संख्या, तो तीन के विपरीत क्या हो सकता है, या तो एक हो सकता है या तो पाँच हो सकता है, ठीक है, दो ही आपको विषम संख्या मिलेंगी। लेकिन आप लोग प्रश्न में यहाँ पर दो आकृति आपको दी गई है, इसको भी देखने का प्रयास करिए। यहाँ पर आपको एक दिया गया है, छः दिया गया है, एक छः इसमें मिल जाए तो ऐसी कंडीशन है पाँच के अपोजिट चार होता है, पाँच के अपोजिट चार जो होगा वो आपको इस चित्र से ही मिल गया, तो पाँच के अपोजिट चार हो गया, तो एक ही विषम संख्या बची, तो तीन के अपोजिट एक होगा, तीन के अपोजिट एक हो गया, पाँच के अपोजिट चार हो गया, तो दो के अपोजिट छः होगा, ये निश्चित हो गया। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, तीसरा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसका तीसरे अक्षर समूह के साथ में वही संबंध है जो दूसरे अक्षर समूह का पहले अक्षर समूह के साथ में है। ठीक है, संबंध को आप लोग देखिए, क्लाक देखिए इस प्रकार से बन रहा है, तो वॉच कैसे बनेगा। हम आपको 2020 के पेपर में जिस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके लेवल से क्वेश्चन करा रहे हैं। टीसीएस कंपनी आपका एसएससी पेपर कराई थी, टीसीएस ही आपकी NTPC का पेपर करा रही है और टीसीएस ही आपकी कंपनी जो है वो group D का पेपर कराएगी। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, लेवल ऐसा ही आएगा। तो इसी प्रकार के आप पेपर लगाने का प्रयास करिए जो 2020 का लेवल है। क्लाक देखिए ऐसे बना है तो कैसे बना क्लाक, सी के स्थान में कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ, मतलब सी की बढ़ोतरी जो है जीरो की हुई है। एल का स्थान होता है बारह, एल जो बढ़ा है वो एन बन गया है, एन का स्थान होता है चौदह, तो पहले जीरो की बढ़ोतरी फिर दो की बढ़ोतरी। ओ एस बढ़ा है मतलब कि चार बढ़ा है तो जीरो दो चार छः ऐसे आगे सीरीज बढ़ रही है। ठीक है, आपको वॉच में वैसे करना है, पहले आपको डब्लू लिखना है क्योंकि जीरो का परिवर्तन होगा डब्लू में, ए में दो का परिवर्तन होगा, ए का स्थान होता है एक, तो दो बढ़ाएंगे बनेगा तीन, तीन किसका होता है, सी का होता है, लेकिन इसमें आपको दो ऑप्शन भी मिल रहा है। टी को भी चेक कर लीजिए, टी हमारा बीसवें स्थान पर होता है, अगर आप चार बढ़ाएंगे तो चौबीस स्थान पर क्या आता है, चौबीस स्थान पर आता है एक्स। तो डब्ल्यू सी एक्स से कहाँ पर स्टार्टिंग हो रही है, पहले ऑप्शन में, तो इसका पहला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा। अठारह नंबर क्वेश्चन है, बस से यात्रा करते समय एक व्यक्ति जो है ऑटो रिक्शा को किए गए भुगतान के दस गुना से साठ अधिक खर्च करता है। स्टार्ट करते हैं लगाना, ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, पहले ऑटो रिक्शा का उसके द्वारा ऑटो रिक्शा में जो राशि लगी भुगतान की गई उसको एक से मान लेते हैं, तो ऐसे सवाल जल्दी लगेगा। बस यात्रा करते समय व्यक्ति जो है ऑटो रिक्शा किए गए भुगतान के दस गुना सी साठ अधिक भुगतान या खर्च करता है। मतलब ऑटो रिक्शा का अगर वो एक रुपये खर्च करता है तो अगर बस से यात्रा करेगा तो वो दस एक्स प्लस साठ रुपये खर्च करेगा। उसके द्वारा खर्च की गई कुल राशि, कुल राशि कितनी बनेगी? एक सौ रुपये ऑटो में, दस एक्स प्लस साठ रुपये बस में, टोटल राशि बनेगी ग्यारह एक्स प्लस साठ। प्रश्न को पढ़िएगा, उसके द्वारा खर्च की गई कुल राशि ऑटो रिक्शा को किए गए भुगतान के तेरह गुना के बराबर है। अब आप बराबर करेंगे तभी तो आपको एक्स की वैल्यू मिलेगी। टोटल हमारी राशि हो गई ग्यारह एक्स प्लस साठ। क्या कह रहा है? ऑटो रिक्शा को किए गए भुगतान का ये तेरह गुना है, तो मतलब ऑटो रिक्शा का भुगतान कितना किया हमने? एक्स रुपए किया, तेरह गुना मतलब एक्स के तेरह एक्स के बराबर है। घटा दीजिए, टू एक्स बराबर साठ के, तो एक्स बराबर आ गया तीस के, एक्स बराबर अगर तीस के आ गया तो बताइए उसने बस और ऑटो पर कुल मिलाकर कितनी राशि खर्च की? ग्यारह एक्स प्लस साठ जो था उसकी टोटल राशि थी, तीस रख दीजिए एक्स की जगह पर, तो ग्यारह तीन तैंतीस, तीन सौ साठ, मतलब तीन सौ तीस प्लस साठ तीन सौ नब्बे। तो इसका कौन सा उत्तर सही होगा? दूसरा वाला ऑप्शन इसका सही ऑप्शन होगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, आकृति के दाएं ओर, देखिए आकृति का दायां ओर कौन सा होगा? यहाँ पर आपको, यहाँ पर दर्पण रखेंगे तो आपको दर्पण प्रतिबिंब बनाना है, तो ये आकृति घूम करके थोड़ी सी पलट करके ऐसे बन जाएगी। तो दर्पण वाले क्वेश्चन को आपको चारों ऑप्शन को अगर आप देख लेंगे तो वहीं पर से आपको उत्तर मिल जाता है। तो ये चारों ऑप्शन को आप देखेंगे तो लास्ट वाले ऑप्शन की ओर आप जाइएगा। थोड़ा सा कंप्यूटर में आपको ध्यान रखना होता है, अगर आप माउस कर्सर से नीचे की ओर आएंगे तो ऊपर वाली आकृति आपको नहीं दिखती है या फिर बहुत छोटी दिखेगी, तो वहाँ पर भी आपको ध्यान रख के बहुत ही आराम से क्वेश्चन को देखना होगा। तो ये लास्ट वाला ऑप्शन जो है सही ऑप्शन है, आप लोग एग्जाम हॉल में इसे कर लेंगे, इसलिए समय वेस्ट नहीं करते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन है, अक्षरों के उस संयोजन का आपको चयन करना है जिसे अक्षर श्रृंखला में रिक्त स्थानों पर क्रमिक रूप से भरे जाने पर श्रृंखला पूरी हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको कुछ रिपीटिशन के लेटर्स लिखने हैं जो इस श्रृंखला में भरिए, तो इस श्रृंखला को पूरा करिए। थोड़ा बड़ा रिपीटिशन को सोचिएगा, बड़े जो हैं अक्षर वो रिपीट होकर के फिर से बार बार आएंगे। जैसे कि यहाँ पर ए बी भरा है ना, तो इसके आगे आपको भरना होगा, तीन स्थान छूटे हैं, तीन स्थान पे आप भरेंगे ए ए सी भरेंगे, ठीक है। ए ए सी के बाद में बी सी आपको मिल रहा है, फिर आप यहाँ पर देख रहे होंगे फिर से ए आ गया, तो अगर फिर से ए आ गया तो फिर से रिपीट होकर के A B A A C B C भरेंगे। तो ऐसे आप अगर भरेंगे तो ये रिपीट करना है आपको बार बार, ठीक है।
फिर घूम करके सीरीज फिर से आगे स्टार्ट हो जाएगी। तो मैंने आपको रिपीटेशन बता दिया है, अब आप लोग ऑप्शन को देख करके भरिए इसे। कौन सा ऑप्शन सही होगा? तीसरा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसमें ये आकृति जो है अंतर्निहित हो, घुमाने की आपको अनुमति नहीं है। ये आकृति जो है ऐसी रूप से आपको मिलनी चाहिए। इन चार ऑप्शन में से आपको चूज करके बताना है, ठीक है। घुमाइएगा नहीं, जैसे रखी है वैसे ही ढूंढने का प्रयास करिए। आकृति आपके दिमाग में होनी चाहिए और फिर ही आप इनके चार ऑप्शन को देख लीजिए, ठीक है। लास्ट के आप दो ऑप्शन को दो गौर से देखिएगा। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कट को देखिए कितने बार कट हुआ है, तो यहाँ पर देखेंगे अगर आप एक रेखा, दो रेखा, तीन रेखा, अगर ये तीन रेखा इस प्रकार से जाएंगी तो ये आकृति बनेगी। तो यहाँ पर आप लास्ट ऑप्शन पर ध्यान दीजिएगा, ये रेखा एक रेखा, दो रेखा, तीन रेखा, जब ये कटेगी तो यहाँ पर से आपको संरचना को उठानी होगी, ठीक है। ऐसे ही संरचना बनेगी। ये यहाँ पर सीधी सीधी रचना रखी है, घुमाने के आपको अनुमति नहीं है, इसलिए लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, अरविंद अपने मासिक वेतन का आधा हिस्सा अपने पत्नी को घरेलू खर्च के लिए देता है। वह अपने व्यक्तिगत खर्चों पर पच्चीस रुपये खर्च करता है। वह अपने मासिक वेतन के तीन बटे सात भाग की प्रति माह बचत करता है। तो अरविंद का प्रति माह वेतन क्या है, ये आपको बताना है, ठीक है। हमने मान लिया अरविंद का प्रति माह जो वेतन है वो एक्स रुपये है। सब कुछ जोड़ लीजिएगा, एक्स के बराबर कर दीजिएगा। एक्स बटे दो रुपये क्या करता है, अपनी पत्नी को देता है। पच्चीस सौ रुपये वो क्या करता है, खर्च करता है अपने स्वयं के कार्य पर। और तीन बटे सात एक्स जो है वो प्रति माह बचत करता है और बराबर एक्स के होगा। भाई एक्स से तो हमारी पूरी सैलरी है। एक्स बाई टू अगर उधर जाएगा, एक्स से आप घटाएंगे तो एक्स बाई टू बचेगा और एक्स बाई टू फिर से आपको तीन बटे सात से घटाना पड़ेगा जो कि बराबर होगा पच्चीस सौ के। तो ये होगा, सीधी सीधी बात ये है, पच्चीस सौ के बराबर कर दिया। आप एलसीएम लेंगे तो चौदह आएगा, इधर बनेगा सात, ये बनेगा छः, घटाएंगे तो बनेगा एक्स। एक्स बराबर पच्चीस सौ और चौदह मल्टीप्लाई होगा इधर जा करके, तो पच्चीस सौ का चौदह मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा पैंतीस हज़ार। तो सैलरी जो एक्स थी हमारी वही तो अरविंद की प्रतिमाह सैलरी थी। तेईस नंबर क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसमें संख्याओं के बीच में आपस में वही संबंध है जो दिए गए समुच्चय की संख्याओं के बीच में। तीन छः तीस को ध्यान से देखिए आप लोग। देखिए तीन से छः कैसे हो रहा है, तीन जो संख्या लिखी है उसमें अगर हम दो से मल्टीप्लाई करें तो ये छः बन जाती है, ठीक है। दो कैसे आया, तीन से एक हमने कम किया तब दो से मल्टीप्लाई किया तो छः बना, और छः जो संख्या आई उससे एक कम करिए पाँच आएगा तो छः पंचे तीस। मतलब जो संख्या है उससे अगर आप एक कम करके मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको अगली संख्या मिल जाएगी। वैसे ही ऑप्शन चेक करिए, यहाँ पर देखिए पाँच जो है इससे छोटी संख्या एक कम करेंगे तो चार आएगा, पाँच चौको बीस, ये तो सही है। तो इससे बीस से छोटी संख्या क्या होती है उन्नीस, तो बीस का उन्नीस से मल्टीप्लाई होना चाहिए तो उन्नीस दूने अड़तीस मतलब तीन सौ अस्सी बनना चाहिए। तो पहला गलत हो गया।
ये भी गलत हो जाएगा, ये ऑप्शन सही होगा। चार तेई बारह, चार से एक कम कम किया तो चार तेई बारह और बारह से एक कम करिए, बारह गुणे ग्यारह करेंगे तो एक सौ बत्तीस बनेगा। तो तीसरे वाले ऑप्शन में वैसे ही संबंध आपको दिया गया जैसा जो ऊपर वाले समुच्चय में था, तो तीसरा ऑप्शन सही। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। हमने चौबीस नंबर क्वेश्चन को रोक रखा है, इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में देने का प्रयास करिएगा। तो पहले पच्चीस नंबर क्वेश्चन करते हैं। उस वेन आरेख का आपको चयन करना है जो ऑस्ट्रेलिया, सिडनी और एम्स्टर्डम में संबंध को बताता हूँ, ठीक है। ये सारे के सारे क्वेश्चन देख सकते हैं, जीएस के क्वेश्चन है जो रीजनिंग में पूछे जा रहे हैं, तो आपको ऐसा तैयार करके चलना है न्यू पैटर्न के साथ में। चलिए ऑप्शन को पहले आप लोग देखिए चारों को। ऑस्ट्रेलिया, सिडनी, एम्स्टर्डम में आपको संबंध बताना है, कैसे आप बनाएंगे। जीएस जिसकी अच्छी होगी वही इस क्वेश्चन को कर पाएगा। इसका सही ऑप्शन होगा लास्ट वाला ऑप्शन। अब लास्ट ऑप्शन कैसे सही ऑप्शन है? ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो है वो सिडनी पड़ता है, ठीक है। एम्स्टर्डम क्या है? एम्स्टर्डम जो है ये यूरोप में पड़ता है। ये नीदरलैंड की राजधानी जो है वो एम्स्टर्डम है, तो ये तो यूरोप में हो गया। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप अलग है, तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर सिडनी आएगा, लेकिन ये एम्स्टर्डम है, इसको आपको अलग करना पड़ेगा। ऑस्ट्रेलिया से कोई भी संबंध इसका नहीं है, यूरोप का है, नीदरलैंड की राजधानी है, तो इसलिए लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। ये देखिए हमारा चौबीस नंबर क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसमें शब्दों के बीच में आपस में वही संबंध है जो दिए गए शब्द युग्म के शब्दों के साथ में, जैसे संबंध सहारा का अफ्रीका के साथ में है, वैसे संबंध आपको इन चार ऑप्शन में ढूंढना है। इसका जो आप लोग कमेंट बॉक्स में देने का प्रयास करिएगा। हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन था ये, ये भी जीएस का क्वेश्चन है, जिसकी जीएस अच्छी होगी वही इसका जवाब दे पाएगा। सहारा जो एक मरुस्थल है अफ्रीका का, वैसे ही मरुस्थल आपको ढूंढना है जैसे संबंध इसके सामने दिया गया हो। सैंडी, थार, गिब्सन और गोबी, इसमें देखिएगा कौन कौन गलत है। तीन गलत होंगे, एक सही होगा, उसको ही आपको चयन करना। नहीं आएगा तो कमेंट बॉक्स में आप लोग लिखिएगा। नेक्स्ट वाला पार्ट थ्री कहेंगे आप, 2020 की रीजनिंग करा रहा हूं मैं आपको, अगर आप लोग कहेंगे तो इसका पार्ट थ्री भी लाएंगे और वहां पर इस प्रश्न की चर्चा करेंगे, ठीक है। तो इन 25 क्वेश्चन में से आप लोगों ने कितने प्रश्न के सही सही जवाब दिए हैं, इसे आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखने का प्रयास कीजिएगा। अगर आपने इसे मिनिमम 20 से 22 क्वेश्चन तक सही करने का प्रयास किया है तो आपका अच्छा स्कोर माना जाएगा। कुछ लोग 23, 24, 25 भी कर सकते हैं, तो भी लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आपने कितना स्कोर किया, लेकिन कम से कम 20 क्वेश्चन करने ही आपको। अगर 20 से कम हो रहे हैं तो थोड़ी तैयारी करिए। रेलवे NTPC group D में बहुत तगड़ा कंपटीशन है, आपकी तैयारी बेहतर नहीं होगी तो आप लास्ट तक सिलेक्शन नहीं पा सकेंगे, तो बढ़िया तैयारी करिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोग कहेंगे तो इसका पार्ट थ्री बनाएंगे और मैथ के आपको एक दो सेट और कराएंगे नए वाले पेपर के। आपके पेपर स्टार्ट है अट्ठाईस दिसंबर से और इसके बाद इसके बाद सेकंड फेज आपका आएगा, फिर group D के स्टार्ट होंगे अप्रैल से। तो तैयारी आपको लगातार करते चलनी है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।